प्रेस थे बेल आइकान अन यूटूब आप और नेवर मिस अनाथर अपडेट बिटकोइन जैसी क्रिप्टो करेंसी को कभी डिगल टेंडर मानने से इंकार कर चुकी मोधी सरकारब मान रही है कि दुनिया के साथ कदम मिलाकर चलना है तो डिजिटल करेंसी को अपनाना ही होगा रिजर्ब बैंक की गुरुवार क्वाई मोनेटरी पॉलिसी रिव्यू के नतीजे से इसके साफ तोर पर संकेत मिले है आरबियाई ने डिजिटल करेंसी को भारत में हकिकत बनाने के लिए एक गुरुप बनाया है जून तक यह गुरुप सुझाव देगा कि भारत में डिजिटल करेंसी कैसे और किस तरीके से मुम्किन है RBI जिस Cryptocurrency को लाएगा उसका नाम लक्ष्मी कोयल हो सकता है Currency बाजार के जानकार मानते हैं कि Cryptocurrency अब पारदर्सी तरीके से लेंदेन के लिए अब जरूरत बन चुकी है ऐसे में Cryptocurrency या Block Chain को प्रोगसाहन नहीं मिला तो इस मामले में भारत दूसरे देशों से पिछर सकता है एंजल ब्रॉकिंग के अनुज गुपता का कहना है कि जब सरकार पूरी तरह से कैसलेस एकोनोमी पर फोकस कर रही है और डिजिटल ट्रांजेक्शन को बढ़ावा दे रही है ऐसे में क्रिप्टो करेंसी एक सेफ विकल्फ हो सकता है क्रिप्टो करेंसी एक तरह से सिक्क्यूर डिजिटल ट्रांजेक्शन है उनका कहना है कि क्रिप्टो करेंसी ब्लोक्चेन पर बेस्ट है मोनेटरी पॉलिसी में तहा गया है कि RBI द्वारा रेगुलेटेड कोई भी एंटिटी बिटकोईन जैसी क्रिप्टोकरंसी खरिदने या बेचने के लिए किसी व्यक्ति या बिजनेस एंटिटी के साथ डील नहीं कर सकेगी साथ ये इसी सर्विस भी उपलब्द नहीं करा सकेगी इस आदेश के साथ RBI द्वारा रेगुलेटेड इवैलेट और अइन एंटिटीज पर क्रिप्टोकरंसी की विक्रिद या खरिद पर रोक लग गई है वहीं कोई व्यक्ति अपने एकाउंट से क्रिप्टो ट्रेडिंग वैलेट्स में पैसा भी ट्रांसफर नहीं कर सकेगा जब सरकार ने क्रिप्टोकरंसी में ट्रेडिंग पर तक्काल प्रभाव से रोक लगाती है तो ऐसे में यह सवाल उठता है कि आखिर उन निवेशकों का क्या होगा जिन्होंने पहले से ही इसमें निवेश किया है केडि में निवेशकों के पास यह विकल्प है कि वे जायज तरीके से मोजूदा निवेश से निकल सकते हैं एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया में अभी 50 लाख लोगों ने क्रिप्टोकरंसी में निवेश किया है बिटकोईन में भारत में कूल निवेश अनुमानित 200 करोड दॉलर का है वहीं एक्सपर्ट का कहना है कि RBI जुवारा दिये हुए समय में अगर निवेशक मोजूदा निवेश से नहीं निकलते हैं तो फिर उनका निवेश रिस्की हो सकता है एंजल ब्रोकिंग के अनुजगुपता कहते हैं कि बिटकोईन या दुसरी किसी भी तरह की क्रिप्टो करेंसी सरकार की रेगुलेशन के दाइरे में नहीं है सरकार ने मोजुदा समय में हर तरह की क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग को बेंड किया है ऐसे में RBI दुवारा दिये जये समय में अगर निवेशक बाहर नहीं आते हैं तो उनका पैसा फस सकता है हो सकता है इसलिए इसे स्विकार करने की ज़रुरत है RBI ने भी इसी महत्व को देखते हुए अपनी क्रिप्टो करेंसी लाने का मन बनाया है इसी वजह से यह मुम्किन है कि देश में बिटकोई या दूसरी क्रिप्टो करेंसी पर पूरी तरह से बैन लगेगा सरकार बिटकोई जैसी करेंसी को लेकर बहुत पहले से ही निवेसकों को अलर्ट कर रही है वहीं RBI ने भी बार बार आगाह किया है देश में बिटकोई या दूसरी कोई भी क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग मायन नहीं है ऐसे में अगर निवेसकों का पैसा डुबता है तो RBI कि इसी तरह से जिम्मेदार नहीं होगा